संत कबीर से किसी भक्त ने पूछा है कि हम बड़भागी बनना चाहते हैं। भाग्यशाली तो बहुत लोग होते हैं, लेकिन हम बड़भागी बनना चाहते हैं, तो कैसे बन सकते हैं? कबीर साहब कहते हैं कि इसके लिए चार काम करना पड़ेगा। ध्यान देंगे रवीश तिवारी, बड़भागी। कबीर एक महान पुरुष हैं, कबीर एक संत हैं और कबीर एक विचारक हैं, कबीर समाज सुधारक हैं। समाज के बीच में जो आडंबर है, भ्रांतियां हैं, ढोंग ढकोसला है, कबीर इसके बारे में बहुत अच्छी तरह से समझाते हैं। कबीर साहब क्या कहते हैं? गुरु सेवा, गुरु सेवा करो, गुरु भक्ति करो, निष्काम भाव से, गुरु के प्रति श्रद्धा, गुरु दीक्षा लो, गुरु मंत्र सुनो, गुरु का गुणगान करो, गुरु का ध्यान करो, गुरु वाणी का प्रचार प्रसार करो और तन से, मन से, धन से, अन्न से, सामान से उनकी सेवा करो, गुरु सेवा। दूसरी चीज जन बंदगी और जन कल्याण करो, परहित करो, परोपकार करो, जनहित करो, देश की सेवा करो, जन जन की सेवा, जिसको तुलसीदास परोपकार कहते हैं। परोपकार बहुत बड़ा धर्म है। परोपकार करने के बाद आपको बहुत बड़ी खुशी मिलती है। आपके 10,000 रुपये गिर जाएं तो मन दुखी होगा, 10,000 रुपये कोई आपके चुरा ले मन दुखी होगा, 10,000 रुपये आपके कोई छीन ले तो मन व्यथित होगा। लेकिन आप 10,000 रुपये अपने मन से भंडारा में दान कर दें तो मन बहुत खुश होगा, मन खुश होगा।
आपके 10,000 तो हर तरह से चले गए, चोरी में गए तो गए, गिर गए तो गिर गए, और कोई छीन लिया तो चले गए, और आपने दान कर दिया तो भी चले गए। लेकिन सबका परिणाम तुम्हारे मन के ऊपर अलग अलग पड़ता है। दान करने के बारे में जो सोचते हैं तो ही मन प्रफुल्ल हो जाता है। जब तुम सोचते हो कि रास्ते में कहीं बदमाश न मिल जाएं, छीन न ले हमारा पैसा, तो ही मन घबरा जाता है। अभी छीना भी नहीं, मिले भी कोई नहीं, डर लग जाता है। शुभ सोचने से भी मन को खुशी की प्राप्ति होती है। अशुभ चिंतन करने से ही मन में असमंजस, चिंता और उग्रता पैदा हो जाती है। जन बंदगी, जन सेवा, समाज सेवा। कितने लोग देश के लिए जीते हैं, करोड़ों लोगों के लिए जिंदगी जीते हैं, कितनों की जिंदगी हजारों लोगों के लिए है, कितने लोग केवल अपनी फैमिली के लिए जीते हैं और कितने लोग केवल खुद के लिए जीते हैं। उनसे पूछो क्यों जीते हो, तो कहते हैं खाने के लिए। क्यों खाते हो? बोलते जीने के लिए। तो जीते क्यों हो? बोले खाने के लिए। खाते क्यों हो? जीने के लिए। खाना और जीना ये उनकी जिंदगी का उद्देश्य है। लेकिन ये उद्देश्य पशु पक्षियों का होता है, कीड़े मकोड़ों का होता है। अगर इसी उद्देश्य के अंतर्गत अपनी जिंदगी को पूरा समाप्त कर दिया तो पशु पक्षियों की ग्रेड से आगे तुम बढ़ न सके। मनुष्य वह है, अनेक मनुष्यों के लिए जीवन जीता है। आपके द्वारा किसी भी प्रकार से बहुत लोगों को योगदान मिलना चाहिए, चाहे श्रमदान से, चाहे बुद्धिदान से, विभिन्न लोगों को सहयोग कीजिए।
बड़ा सोचिए और बड़ा करिए, परोपकारी भी बनिए। और परोपकार करने के बाद उसे तुम भूल जाओ। यदि तुम्हारे साथ किसी ने परोपकार किया है तो उसे याद रखो और समय समय पर उनको धन्यवाद भी दो, उनका प्रोत्साहन करो, मनोबल भी बढ़ाओ। लेकिन यदि आपने किसी का परोपकार किया है, आप यदि उसे बहुत याद रखोगे और कहीं वो भूल गया तुम्हें दुख लग जाएगा। इसलिए नेकी कर नदी में डाल। बचपन में मैंने एक छोटी सी पुस्तक देखा था जिसका नाम था हातिम ताई। हातिम ताई का किस्सा था। उसमें लिखा हुआ था, नेकी कर नदी में डाल। नदी में डालने का अर्थ क्या है? किसी के साथ अच्छा करो। जैसे कोई नदी में सामान आप डाल देते हैं, कागज़ डाल दो, बहता हुआ चला जाता है, फिर वो ढूंढे मिलता नहीं। ऐसे नेकी करो, भूल जाओ। नीतिकार ने कहा है कि परोपकार जो करते हैं वो संत हृदय होते हैं और इससे वे बड़भागी बनते हैं। गुरु सेवा जन बंदगी सतसंगत बैराग। आपको बड़ा भाग्यशाली बनाने के लिए तीसरी चीज है सत्संग। सत्संग से आप जुड़िए। सत्संग का अर्थ है अच्छी संगत, सज्जनों की संगत, ज्ञानियों की संगत, ध्यानियों की संगत, समझदारों की संगत, विवेकवानों की संगत। कभी कभी अच्छी बात आपकी धर्मपत्नी भी बताती है, उसकी बात तुम सुनते नहीं हो। बहुत सी स्त्रियों का ये शिकायत रहता है कि हमारे पति देव जो है वो हमारी बात जरा भी सुनते ही नहीं। तो मैंने पूछा, क्या बहरे हैं क्या? बोले बहरे नहीं, पूरे गांव की बात सुनते हैं, केवल मेरी नहीं सुनते। तो मैंने पूछा, क्या तुम ज़्यादा सुनाती हो? बोले जब से जागते हो जब तक सोते नहीं तब तक हमारा चालू रहता प्रवचन।
अच्छी बात भी जब बहुत लंबे समय तक सुनाई जाती है तो उसका मूल्य खत्म हो जाता है। कम शब्दों में, कम समय में और अवसर देख करके सुनाना चाहिए। कभी कभी आपका पति भी आपको अच्छी बात बताता है। पति कहता मैं अपनी पत्नी को बहुत अच्छी अच्छी बातें बताता हूँ पर उसकी समझ में नहीं आता है, सुनती तो है पर समझती नहीं। तो ना समझ है क्या? बोले नहीं, बाकी सबकी बात समझती, मेरी बात नहीं समझती। फिर वो ऐसा ही काम करती उल्टा। पति पत्नी के बीच में ज़्यादातर एक दूसरे को समझाते समझाते दोनों थक जाते हैं और हार मान लेते हैं। और कभी कभी कहते हैं कि अब हम इनका कभी कुछ कहिबे नहीं करीब, अब कल फिर वही बात कहते हैं। <laughs> क्योंकि साथ में रहना है, अड़चन पड़ती है तो कहते हैं, फिर क्या करें, मजबूरी। आवश्यकता से अधिक अच्छी बात बोलने वालों का भी मूल्य समाप्त हो जाता है। इसलिए तादाद, एक सीमा, लिमिट का ध्यान रखिए। आप आवश्यकता से अधिक दाल में, सब्जी में नमक डाल दो, पूरा सब्जी दाल का स्वाद खराब जाता है। अधिक बातें करने से आपस में वाद विवाद, बकवास होने की संभावना रहती है। अपनी बात जीतने की कोशिश करने से संबंध बिगड़ते हैं। दो में से किसी एक को अपने आप को छोटा मान लेना चाहिए। केवल बात लड़ाने से काम बनने वाला नहीं है। बात मत लड़ाइए। कभी कभी आपका बेटा भी बहुत अच्छी बात बताता है, अपने पिताजी को समझाता है कि पिताजी शराब मत पिया करो, ये Satsang की बात है। पिताजी कहते हैं तुझको मैंने पैदा किया है, तू मुझी को ज्ञान दे रहा है।
बात पैदा करने की और पैदा होने की नहीं है, बात उचित और अनुचित की है। बेटे के कहने से भी यदि आप शराब छोड़ देते हैं तो आप बहादुर व्यक्ति हैं। पत्नी के कहने से अगर पान तमाकू छोड़ देते हैं तो आप महान पति हैं। पत्नी का सम्मान भी हो गया। तुम्हारी पत्नी ने तुम्हारे लिए अपने माता पिता, भाई बहन, गांव, जिला सब छोड़ा है, तुम उसके कहने से छोटी सी तंबाकू नहीं छोड़ पा रहे, हाथ मार दिया तुमने, छोड़ दो। कभी कभी आपके माता पिता आपको बहुत अच्छी अच्छी बातें समझाते हैं, लेकिन माता पिता भी जब तादाद से ज़्यादा समझाते हैं तो बच्चों का मन ऊब जाता है। इसलिए थोड़ा अवसर दीजिए, ठोकरें खाने दीजिए। एक तो वह लोग होते हैं जो समझाने से समझ जाते हैं, फिर ठोकरें उनको नहीं खाना पड़ता है। दूसरे वह हैं जो दूसरों को ठोकरें खाते देखकर समझ जाते हैं, उनको भी ठोकरें नहीं खाना पड़ता है। तीसरे वह हैं जो खूब ठोकरें खा करके समझ जाते हैं, तो उनको लोग यही कहते हैं, लौट बुद्धू घर का आए, ये बुद्धू हैं, ठोकर खाकर ठिकाने आ गए। विचारवान वह है जो अपने से छोटी उम्र वालों की भी अच्छी बातों को सुनता है, अपने से बड़ी उम्र वालों की भी बात को सुनता है और समझता है, उसमें से सार सार निकालकर जीवन में धारण भी करता है। जीवन बड़ा अद्भुत है। एक पागल शहर में जा रहा था, उसके हाथ में एक ईंट का टुकड़ा था। जो पास में मिलता था उसके ऊपर ईंट का टुकड़ा मारने के लिए ऐसे कर देता था, तो लोग डर के भागते थे। जो भागता था उसको थोड़ा वो रपटा देता था, और जो नहीं भागता था तो उसको छोड़ देता था, आगे बढ़ जाता था। तो मैंने उससे पूछा कि तुम पागल हो? बोले पागल पूरा नहीं हूँ, थोड़ा बना हुआ पागल हूँ। तो हमने कहा मतलब? हमने समझा कि आदमी तो लगता ठीक है। तो मैंने केला दिया उसको खाने के लिए। जब केला दिया, 10 रुपये निकाल कर हमें दक्षिणा दिया। बोले तुम महात्मा हो, दक्षिणा ले जाओ। तो हमने कहा ईंट न मारे दोबारा।
तो हमने कहा तुम ईंट लेकर क्यों घूमते हो? तो उसने एक कोटेशन बोला कि ये ईंट इसलिए है को जो मुझे आक्रामक दिखाई देगा उसका मुकाबला करने के लिए ईंट है, और जो सीधा सज्जन दिखाई देगा आप जैसा तो उसको 10 रुपये दान भी दे देता। तो मैंने कहा इतना तुम पागल जैसे कैसे हो गए? बोले मेरी जो धर्मपत्नी है उसकी मेरे ऊपर बड़ी कृपा है, उसने मुझे आधा पागल बना दिया है। <laughs> ये धर्म पत्नियों की भी बड़ी कृपा होती है, ये पूरा पागल नहीं बनाती है, आधा बनाती है। पूरे हो जाओगे तो उनके काम के भी नहीं रह जाओगे, अब आधे पागल रहोगे तो उनके काम के बने रहोगे और पागलपन भी चलता रहेगा। तो मैंने कहा उसने कैसे तुमको पागल बनाया? बोले उसने ऐसे बना दिया कि वो बहुत हमको तंग करती थी, चिड़चिड़ाती थी, गाली बकती थी और लड़ती झगड़ती थी, बस वहीं से दिमाग हमारा बिगड़ गया है। किसी व्यक्ति के पिंड मत पड़ो, ये बात याद रखना। और किसी को बहुत समझाकर तुम बुद्धिमान नहीं बना सकते हो। किसी को बहुत डांट फटकार कर, ठोंक पीट कर होशियार नहीं बना सकते। मैं कक्षा 6 में पढ़ता था, तो एक टीचर पढ़ाते थे, उनका लड़का भी हमारे साथ पढ़ता था। लड़का पढ़ने में थोड़ा कमज़ोर था। तो एक दिन क्लास में उनको अपने लड़के के ऊपर गुस्सा आ गई, क्योंकि दूसरे के लड़के उससे तेज पढ़ने में थे। तो उन्होंने अपने लड़के को कुर्सी और मेज के बीच में गिरा लिया और बहुत कोटा गिरा करके मुक्कों से और लातों से, और कहा खाम खा हमको बदनाम कर रखा है, पढ़ता नहीं। बहुत मारा। तो हमने कहा मास्टर साहब अगर मारने से ये होशियार हो जाए तो ये जो 50 विद्यार्थी ये सब जुट करके पहले आपको खूब मारें तो आप डिग्री कॉलेज के प्रोफेसर बन जाओ। ये 400 रुपये महीना फालतू पढ़ा रहे हो प्राइवेट स्कूलों में। अगर हो जाए ऐसा तो हम लोग आप पर जुट जाएं। तो मेरी ओर देखा, बोले तुम मत बोला करो। हमने कहा इस तरह आप मारो मत, ये पढ़ नहीं पाएगा, आपके लड़के के पास बुद्धि नहीं है।
वो नहीं पढ़ पाया। मैं तो संत बन गया। फिर एक दिन वो भैंसा लिए जा रहा था वो लड़का, तो मुझे मिल गया। मेरी जन्मभूमि पे कार्यक्रम था, मैं जा रहा था, मिला तो मैं गाड़ी रोका। हमारे साथ जो पढ़े हुए हैं या जो पहचान के हैं बचपन के, तो मैं गाड़ी रोक देता हूँ, मिल लेता हूँ। हमने कहा आइए, तो मेरे से बोला आप तो भगवान हो गए। हमने कहा तुम? बोले हम यमराज हो गए, भैंसा चरा रहे। तो हमने कहा इसमें बुरा कुछ नहीं है। बोले अरे क्या है, अब शर्म भी लगती है आपके सामने। तो हमने कहा शर्म किस बात की है, कोई भी अगर दुष्कर्म नहीं है तो उसमें शर्म नहीं होना चाहिए। खेती करना शर्म की बात नहीं, झाड़ू लगाना भी शर्म की बात नहीं। अभी जैसे मैं भोजन परोस रहा था तो इससे क्या कोई मैं छोटा हो गया? जहाँ पर लखीमपुर के भक्त भोजन कर रहे थे उसमें भी प्रवेश किया। हनुमान जी सोंथालिया को बुलाया तो उनकी पत्नी मीना सोंथालिया बेतिया वाली बोली जाओ गुरुजी बुलावत है। तो वो भी बड़े संकोची हैं, कम से कम 7 बार वो पछड़ गए। हम 7-8 बार बुलाए ना, फिर पछड़ जावे, फिर उनका। तो हमने उनको कहा हनुमान जी को, देखो आपने जो कुर्सी मेज दान दिया है, सब लोग कितना प्रेम से बैठकर खा रहे हैं। तो उनका मन गदगद हो गया कि हमारी सेवा सफल हो गई। यहाँ जो भी तुम दान देते हो, ऐसा नहीं कि वो गुरु जी की सेवा में ही लगे, सबकी सेवा में लगता है। आपका दान आपकी सेवा में भी, दूसरे भक्तों की सेवा में भी। जैसे लखीमपुर के भक्त सुमन गुप्ता, विलास गुप्ता, विकास गुप्ता, आरती गुप्ता, इन्होंने ये पंखा लगा दिया है। तो ये 32 पंखा लगाया। तो इस शतक महोत्सव में जब आए, श्री क्षमा देव जी का शतक महोत्सव हुआ था, 100 वर्ष पूरे हुए, तो संतों ने इनको जहाँ पंखा नहीं लगा था वहाँ बिठा दिया। जो 32 पंखा दान दिया 72,000 के, उनका फिर ऐसी जगह बैठाई जहाँ हवा मिले ना उनका। तो पसीनम तर बतर वो। मैं आया, मेरी नज़र पड़ी तो बुला के फिर थोड़ा सेटिंग किया। तो फिर उन्होंने सत्संग के बाद हमसे कहा कि अब 16 पंखा और हम देंगे ताकि हमको चाहे जिधर बिठावें हवा हो चाहिए। आज फिर मैंने देखा उनको उधर ही बाहर बैठा दिया। तो हमने कहा लोग चाहते क्या है मतलब। तो बड़ी मुश्किल से हम बुलवाए के बैठा रहे पाए कि बैठ जाओ।